मुझा दोस्तों मैं हिमानसुद वेदी आप सभी का स्वागत करता हूँ यह जो कुरोना महामारी हमारे संपूर्ण विश्व पर चा गई है यह लगता है मानोस समाज को खत्म करने पर तुला है इसका डबलो एचो के द्वारा एक मात्र जो उपाय सुझाया गया है इससे बचने के लिए सोसल डिस्टेंसिंग हम सभी का करतब भी है कि हम इसका कड़ाई से पालन करें जिससे यह हमारे समाज में न फैलने पाए क्योंकि इसका रोगी यदि कहीं जाकर बैच भी गया और उस जगे पर गलती सजाकर हमारा एसपर्स हो गया तो यह बीमारी हम तक पहुँच जाएगी और हम से हमारे परिवार तक और परिवार से हमारे समाज तक तो कुछ लोग इससे डर भी रहे हैं डर का माहोल उत्पन है समाज में और होना भी चाहिए स्वाभाविक है क्योंकि अमेरिका जैसे बड़े देश जो इतनी तकनीकी रूप से इतना सच्छम है कि वो 6 गंटे तक अपने मरीज को मरने के बाद भी जिन्दा रखते हैं वेंट जादा से जादा घर पे रहना है और इस बीमारी को यह क्योंकि अद्रस से बीमारी है यह ऐसा दुस्मन है जो हमें दिखाई भी नहीं पड़ता तो इससे किवल एक ही प्रकार से बचा जा सकता है सोसल डिस्टेंसिंग घर पे रहें कुछ लोग डर रहें इससे डरना नहीं है इसका सामना करना है सामना भी नहीं करना है घर पे रहना है और इसको मुहतोर जवाब देना है कैसे मैंने चार पंक्तियां लिखी है इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुचा रहा हूं कि करोना इससे डरोना करोना इससे डरोना सारा जग घुमके इंडिया आया है इसको चखाओ मज़ा जा जा करोना इससे डरोना आगे की पंक्तियां घर से बाहर आओगे तो सताएगा बाहर से फिर घर के अंदर आएगा ये ऐसा दुस्मन जो स्वाभिमानी है इसका सारा काम बड़ा गुमानी है तो घर पे रहेंगे साथ कहेंगे तुझे हमको है हरा ना ना करोना इससे डरोना और इटली फ्रांस अमरीका चीन जैसे देश लगभग बरबाद हो गएं उसका गार पे हैं लगता है वहाँ मानो जाती रह भी नहीं पायेगी चहां लोग तरस्ते थे कि मैं जाओंगा इटली जाओंगा मैं फ्रांस जाओंगा मैं अमेरिका जाओंगा चन्नत उनको लगते थे देश लेकिन आज ये नर्क बन चुके हैं कैसे इटली फ्रांस अमरीका बरबाद हो गए नहीं बच गाब कोई ये हालात हो गए भारत में हम ये होने न देंगे गर पे रहेंगे कोरोना से युद्ध करेंगे लगडाउन करेंगे कोरोना से कहेंगे तुझको मार गिराना कोरोना इससे डरोना कोरोना इससे डरोना दन्यवाद तो मैं यही साओंगा कि सरकार के द्वारा सुझाय गए लागडाउन को कड़ाई से पालन करें और मानो समाज का कल्यां करें जेके नैशनल न्यूज का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो हमारी बात सरकार तक और सरकार की बात हम तक पहुँचाती है निरंतर हमें नए नए अपडेट देती है और यह मेरा वीडियो उनके चैनल के माध्यम से जनता तक पहुँच रहा है इसके लिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ धन्यवाद